भगवान विष्णु के दशावतार और ग्रह, इसके पीछे बहुत रहस्यमय बात मैं आपको बताने जा रहा हूं। यहां तक यदि आपने मेरी वीडियो को देखा है तो कमेंट में जय श्री कृष्णा जरूर लिख दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ जिसको आप अच्छे से फॉलो कर लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आप यकीन मानिए आपकी ज़िंदगी के अंदर बहुत ठहराव आ जाएगा, बहुत स्टेबिलिटी के साथ आप कूल हो जाएंगे। जो भगवान विष्णु का अवतार है केतु, वो क्या है? वो मत्स्य अवतार है। केतु भगवान विष्णु के मत्स्य अवतार पर इस ग्रह की रचना हुई है। समझ आ गया? अब शुक्र पर आते हैं। शुक्र भगवान परशुराम इस ग्रह से संबंधित हैं। अब आ जाते हैं हम रवि यानी कि सूर्य, यहाँ पर भगवान श्री राम का अवतार है। सूर्य से भगवान श्री राम का अवतार देखा जाता है, ये सूर्य ग्रह से संबंधित है। अब चंद्रमा की बारी आती है। चंद्रमा पर भगवान श्री कृष्ण का अवतार है। क्लियर है? इसके बाद मंगल की बारी आती है। मंगल नरसिंह अवतार हैं। आप यहां देख लीजिए, भगवान विष्णु के दशा अवतार और ग्रहों का संबंध मैं आपको समझा रहा हूं। इसके बाद राहु की बारी आ जाती है। राहु वराह अवतार पर हैं भगवान विष्णु के। और इसके बाद आ जाती है बारी गुरु पर। गुरु कौन है? वामन अवतार है भगवान विष्णु। क्लियर? अब शनि पर बारी आती है। शनि कौन है? कच्छप यानी कि जो कछुए का अवतार भगवान विष्णु ले लिया था। अब बारी आ जाती है आखिरी बुध पर। बुध भगवान बुध पर आधारित है। अब इनके आगे मैं एक चीज और भी लिख देता हूं, जो भगवान श्री राम का है, भगवान श्री कृष्ण का है और भगवान वराह का और भगवान नरसिंह का, ये जो अवतार हैं ये भगवान के पूर्ण परमात्मांश के अवतार हैं। और बाकी के जो अवतार हैं उनमें परमात्मांश है लेकिन उनमें जीवांश भी हैं। तो इसीलिए आपको जब भी कोई इच्छा पूर्ति करनी है, जब भी आपको पूजा पाठ करनी है, तो इसीलिए भगवान विष्णु, भगवान श्री कृष्ण, भगवान राम की पूजा आपको विशेष तौर पर बताई जाती है। तब आप पूर्ण परमात्मांश के करीब पहुंचते हैं, तब आपको अच्छी अनुभूति होती है, आपको अच्छे फल की प्राप्ति थोड़ा जल्दी होने लगती है। बाकी के भी अवतारों की हमें पूजा करनी चाहिए, लेकिन ये पूर्ण परमात्मांश है, इसलिए इनकी पूजा पाठ से आपको जल्दी फल की प्राप्तियां हो सकती हैं।